Hello everyone, this is Kajal Sharma. स्वागत है आप सभी का Kajal Sharma classes YouTube channel में। आज की वीडियो में हम Social Studies का अगला lesson plan डिस्कस करेंगे, जो कि ज्योग्राफी का टॉपिक है एंड टॉपिक का नाम है prithvi ki gatiya. जो class है वो रहेगी सेवेंथ class के लिए हम यहाँ lesson plan प्रिपेयर कर रहे हैं। जैसा कि मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ कि जब भी lesson plan स्टार्ट किया जाता है तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ ही स्टार्ट किया जाता है। जैसे आप प्यूपिल टीचर का नेम बताओगे, सब्जेक्ट बताओगे, टॉपिक मेंशन करोगे जिसको हिंदी में उपविषय या प्रकरण भी कह दिया करते हैं, ड्यूरेशन ऑफ लेसन आप बताओगे एंड class तो आपको मेंशन करनी ही है। तो सामान्य उद्देश्य के साथ स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक का lesson plan. फर्स्ट पॉइंट है विद्यार्थियों की सामाजिक अध्ययन विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, विद्यार्थियों की तर्क शक्ति का विकास करना, विद्यार्थियों के सामान्य ज्ञान में वृद्धि करना, विद्यार्थियों में आलोचनात्मक सजगता उत्पन्न करना। आलोचनात्मक सजगता का मतलब होता है कि विद्यार्थियों को आप इस तरह से पढ़ाएँ कि विद्यार्थी किसी भी कॉन्सेप्ट के पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों के बारे में थिंकिंग कर पाए। नेक्स्ट पॉइंट है विद्यार्थियों का बौद्धिक विकास करना। अगली हेडिंग है व्यवहारगत उद्देश्य। व्यवहारगत उद्देश्य का मतलब है जो टॉपिक आप विद्यार्थियों को पढ़ाते हो वो पढ़ाने के आपके क्या उद्देश्य रहेंगे। फर्स्ट है विद्यार्थी पृथ्वी की गतियों के बारे में बता पाएंगे। विद्यार्थियों में महासागर के जल एवं गतियों की पूर्ति की समझ उत्पन्न होगी। विद्यार्थी विभिन्न गतियों जैसे परिक्रमण, परिभ्रमण, तरंगे, ज्वार भाटा, इन सभी विषयों के बारे में जान पाएंगे। ये थे व्यवहारगत उद्देश्य। नेक्स्ट है शिक्षण सहायक सामग्री, यानी कि जिसको हम teaching learning मटेरियल कहते हैं, जैसे चॉकबोर्ड, चौक, संकेतक, झाड़न, दैट इज मतलब झाड़न मतलब डस्टर जिसको हम कहते हैं। नेक्स्ट है अनुदेशात्मक सामग्री, prithvi ki gatiyoं को दर्शाता हुआ चार्ट। नेक्स्ट हेडिंग है पूर्व ज्ञान अनुमान। छात्राध्यापिका अनुमान लगाती है कि विद्यार्थियों को महासागरीय जलों व गतियों के बारे में सामान्य जानकारी है। फिर आता है पूर्व ज्ञान परीक्षण, यानी कि छात्रों को कितनी प्रीवियस नॉलेज है, कितनी नॉलेज है विद्यार्थियों को, ये सब जानने के लिए आप विद्यार्थियों से कुछ प्रश्न करोगे, जैसे कौन से ग्रह पर अधिक मात्रा में जल है, जल के कौन-कौन से स्रोत होते हैं और महासागरीय गतियां कौन सी होती हैं। इसके बाद टॉपिक की अनाउंसमेंट की जाती है, यानी कि उपविषय की घोषणा। छात्राध्यापिका अंतिम प्रश्न पूछने के बाद यह घोषणा करती है कि आज हम महासागरीय जल और गतियों के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद प्रस्तुतिकरण, जहां पर आप प्रेजेंटेशन करते हो। छात्राध्यापिका विषय को रुचिकर बनाने के लिए विभिन्न कौशलों का प्रयोग करेंगी और विभिन्न विधियों का प्रयोग करते हुए विषय को रुचिकर बनाने हेतु मुख्य बिंदुओं को चौकबोर्ड पर भी लिखती हैं।
नेक्स्ट जब प्रस्तुतिकरण किया जाता है तो चार कॉलम मेंशन करने होते हैं, शिक्षण बिंदु का, छात्राध्यापिका क्रियाएं, विद्यार्थी क्रियाएं और चौकबोर्ड क्रियाएं। तो पहला शिक्षण बिंदु है महासागर। यहाँ पर छात्राध्यापिका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देती है महासागरों के बारे में कि संसार में जितना भी पानी है उसका सतानवे प्रतिशत भाग महासागरों में ही पाया जाता है। उत्तरी गोलार्ध में स्थल की अधिकतर मात्रा है और दक्षिण में जल की अधिकतर मात्रा है। यहाँ पर जो ब्लैक बोर्ड है वहाँ पर जो मेन पॉइंट है उसको लिख दिया कि महासागर में 97% जल मिलता है। अगला शिक्षण बिंदु है महासागर की गतियां। महासागर का जल कभी भी स्थिर नहीं होता। कुछ कारणों से सागरीय जल की स्थिरता भंग भी हो जाती है और उसमें गतियां उत्पन्न होती हैं। यहाँ पर विद्यार्थियों को समझाने के लिए एक उदाहरण दिया है और उस उदाहरण को यहाँ पर यानी चौकबोर्ड क्रिया में ड्रॉ करके दिखाया है। यहाँ पर एक पानी बनाया है, मतलब पानी ड्रॉ किया है एंड उसमें यहाँ पर छात्राध्यापिका एग्जाम्पल देती है कि आप मान लीजिए अगर आप ठहरे हुए पानी में पत्थर मारोगे तो वो पानी हिलने लगता है, यानी उसमें गति हो जाती है, मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है वाटर में। तो उसी एग्जाम्पल को यहाँ पर ड्रॉ करके बताया है पानी में, जैसे लाइक पत्थर, आप काइंड ऑफ एग्जाम्पल दे सकते हैं विद्यार्थियों को। अब यहाँ पर कुछ प्रश्न पूछते हैं छात्राध्यापिका, संसार में कितने प्रतिशत भाग महासागरों में पाया जाता है, यानी जो वाटर है वो महासागरों में कितना पाया जाता है, 97% विद्यार्थी उत्तर देते हैं। अगला शिक्षण बिंदु है तरंगे, जिसको हम वेव्स भी कहते हैं। तरंगे जब तेज हवा के कारण सागर की तली का जल रगड़ खाते हुए ऊपर से नीचे की ओर गति करता है उसे तरंगे कहते हैं। इसी से महासागरीय जल की गति होती है, यानी कि महासागरीय जल की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, उसमें मूवमेंट कैसे होते हैं, तो एक रीजन है तरंगों का यानी वेव्स का भी। विद्यार्थी यहाँ क्या कर रहे हैं, विद्यार्थी जो छात्राध्यापिका बोल रही है, समझा रही है, उसको ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं और जो चार्ट दिखाया है छात्राध्यापिका ने उसको ध्यानपूर्वक समझते भी हैं। चौकबोर्ड एक्टिविटी में आप यहाँ पर कुछ ड्रॉ करके दिखा सकते हो, जैसे तरंगे, समुद्री लहरों का नीचे ऊपर उठना महासागर में तरंगों के कारण होता है। नेक्स्ट है ज्वार भाटा, जिसको वोल्केनो कहा जाता है इंग्लिश में। समुद्र का जल 24 घंटे 50 मिनट में नियमित तौर पर दो बार ऊपर नीचे की तरफ होता है। समुद्र के इस उतार चढ़ाव का कारण, मुख्य कारण चंद्रमा के आकर्षण का परिणाम है। यह दो प्रकार का होता है, एक होता है वृहद ज्वार भाटा और एक होता है लघु ज्वार भाटा, यानी कि एक स्मॉल एंड एक बिग। तो यहाँ पर जो छात्र अध्यापिका है उन्होंने ड्रॉ करके बताया कि ज्वार भाटा टू टाइप्स का होता है, लघु और वृहद ज्वार भाटा। अगला शिक्षण बिंदु है वृहद ज्वार भाटा। जब सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा सीधे एक रेखा में होते हैं तो उस समय वृहद ज्वार भाटा होता है। यहाँ विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं और चौकबोर्ड क्रिया में छात्र अध्यापिका ने बोर्ड पर ड्रॉ करके बताया कि सन, मून एंड अर्थ एक ही रेखा में होते हैं उस समय ग्रेविटेशनल फोर्स यानी जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है बहुत ज़्यादा होता है, बिकॉज ये सिमिलर्स होते हैं, एक ही लाइन में होते हैं। अगला है लघु ज्वार भाटा किसे कहते हैं? जब सूर्य पृथ्वी चंद्रमा समकोण अवस्था में हो, यानी कि एक लाइन में ना होकर समकोण अवस्था इसमें हो, तो क्या होता है उस समय लघु ज्वार भाटा होता है। जब सूर्य व यहाँ पर छात्राध्यापिका दोबारा से प्रश्न करती है विद्यार्थियों से कि लघु ज्वार भाटा किसे कहते हैं, तो यहाँ विद्यार्थी बता देते हैं कि जब सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी समकोण अवस्था में हो। यहाँ पर ड्रॉ भी। नेक्स्ट आता है पुनरावृत्ति, यानी कि जो छात्राध्यापिका है विद्यार्थियों ने कितना सीखा ये जानने के लिए कुछ प्रश्न करती हैं जिसको पुनरावृत्ति कहा जाता है। जैसे महासागर किसे कहते हैं, महासागर की गतियां कितनी होती है और वृहद ज्वार भाटा कैसे बनता है। उसके बाद होमवर्क दिया जाता है विद्यार्थियों को एंड लास्ट में रहते हैं सुपरवाइजर के हस्ताक्षर व टिप्पणी एंड दिनांक। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।